और अब बारी है कीव की राजधानी कीव, रूसी शहरों की जननी भी इसे कहा जाता है। कीव में बड़े हमले की आशंका है। अब आप जो तस्वीर देख रहे हैं ये पुलिस हेडक्वार्टर हुआ करता था आप कह सकते हैं, क्योंकि इसको मिसाइलों से डैमेज कर दिया गया है और आग की लपटें बयां कर रही है कि इसको तोड़ने का मकसद हौसलों को तोड़ना था, जिसमें शायद वो काफी हद तक कामयाब हुए। यूक्रेन पर रूस के हमले का एक नया वीडियो आया है, वो नया वीडियो हम आपके सामने रखेंगे। ये है नया वीडियो, अटैक हेलीकॉप्टर से रूस का यूक्रेन पर हमला, हेलीकॉप्टर का, यानी कि अब एयरफोर्स का भी इस्तेमाल, ये हेलीकॉप्टर्स आपको घूमते हुए दिखाई देंगे तस्वीरों में। तो अभी यूक्रेन में क्या चल रहा है वो जानने के लिए आप लगातार Zee News देखते रहिए हम, क्योंकि एक एक तस्वीर आपको पहुंचा रहे हैं, एक एक तस्वीर आपके सामने रख रहे हैं। अटैक हेलीकॉप्टर्स भी उतार दिए हैं, सैनिक, टैंक्स, मिसाइल, ये सब नजर आ रहा है। ये आप जो तस्वीरें देख रहे हैं ये हेलीकॉप्टर्स हैं, ये रशियन हेलीकॉप्टर्स हैं और अटैक हेलीकॉप्टर्स हैं। आप देखेंगे कि वहां पर गन भी लगे हुए हैं। खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आरती टिकू, विदेशी मामलों की जानकार हमारे साथ हैं, संजय कुलकर्णी लेफ्टिनेंट जनरल हमारे साथ हैं, संजय सर, और इसके साथ साथ हमारे संवाददाता कृष्ण मोहन मिश्रा भी हमारे साथ हैं, वो जो न्यूज रूम से हमारे साथ हैं। लेकिन संजय सर, इन तस्वीरों को देखकर आप क्या कहेंगे, ये क्या चल रहा है? ये रूस की तरफ से, रशिया की तरफ से वीडियो जारी किया गया, अटैक हेलीकॉप्टर्स हैं।
ये बहुत ही भयानक स्थिति है, इसमें कोई शक नहीं। जिस प्रकार से अब रूस ने धावा बोल दिया है, मुझे लगता है रूस ने कई तरीके से अपने अटेम्प्ट किए हैं कि यूक्रेन को मनाने के लिए कि अगर बातचीत से कुछ मसला हल हो सकता है। भारत का ये स्टैंड रहा है कि मसले बातचीत से ही मसला हल होगा। वो कहते हैं, अंग्रेजी में कहावत है, जॉ जॉ not war war, मतलब बातचीत करे, लड़ाई ना करे। और जिस प्रकार से पश्चिमी देश भी लगातार यूक्रेन को उकसाने की कोशिश कर रहे हैं, उनको हथियार दे रहे हैं, बुलेट प्रूफ जैकेट दे रहे हैं, मिसाइल दे रहे हैं, मशीन गन दे रहे हैं, AK-47 दे रहे हैं। और यहाँ आप देख रहे हैं कि रूस ने किस प्रकार से खार्किव पे हम पूरा ही उसका दबदबा हो गया है। कीव को उन्होंने चारों तरफ से घेर लिया है, सूमी गिर गया है, ओडिशा गिर गया है, मारियोपोल गिर गया है, वहाँ से पूरा का पूरा नेवल ब्लॉकेट हो गया है, एयर सुप्रीमेसी है। पर इसके बावजूद अपने को जो यूक्रेन से खबर आ रही है, सिर्फ आ रही है कि रूसी सैनिक लगातार 6000 की तादाद में मारे गए हैं, लेकिन रूस से कोई खबर नहीं आ रही।
संजय सर, मैं ये चीज आपसे समझना चाह रहा हूँ, यूक्रेन ये बातें कर रहा है, लेकिन इस तरह के वीडियोस भी अब तक सामने नहीं है, ना इस तरह के वीडियोस जारी किए गए हैं, वो डेटा इस तरह का जारी कर रहा है।
राजीव,
जो रशियन हेलीकॉप्टर्स हैं, जो उनकी एयरफोर्स है, वो सब नजर आ रहे हैं, टैंक्स नजर आ रहे हैं। जब यूक्रेन लड़ रहा है तो वो लड़ाई नजर क्यों नहीं आ रही? उनका जो एयर डिफेंस सिस्टम है या उनकी जो एयरफोर्स है वो कहाँ है? वो क्यों नहीं लड़ाई लड़ते हुए दिख रहे हैं अगर लड़ रहा है यूक्रेन तो?
या जैसे शुरू में ही हो गया था, पहले मुझे लगता है 24 घंटे के अंदर ही यूक्रेन का जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो बर्बाद हो गया था।
उसमें एयर डिफेंस सिस्टम नहीं रहा, उनके रेडार बर्बाद हो गए, उनके एयरफील्ड बर्बाद हो गए। तो ये जहाँ तक कि एयर सुप्रीमेसी जिसे हम लोग बोलते हैं वो पूरा का पूरा रूस का है यूक्रेन के ऊपर, इसलिए यूक्रेन का ये कुछ नज़र नहीं आ रहा। लेकिन यूक्रेन के पास दो मिसाइलें दे रखी हैं पश्चिमी देशों ने। एक है स्टिंगर मिसाइल जो हीट सीकिंग मिसाइल है, लेटेस्ट है, जो फायर एंड फॉरगेट मिसाइल कहते हैं उसको, वो 4800 मीटर तक उसका रेंज है जिसके द्वारा वो हेलीकॉप्टर्स को गिरा सकते हैं। और दूसरी तरफ उनके पास जैवलिन मिसाइल दी है, वो है एंटी टैंक मिसाइल, वो भी बिल्कुल fire and forget top attack वाली हैं, वो टैंक के ऊपर एंटी टैंक मिसाइल्स हैं, उनके साथ उनको इक्विप किया गया है। और उसके अलावा अगर लड़ाई के लिए जिस प्रकार से यूक्रेन ने अपने जो आम आदमी है उसको भी हथियार बांट रखे हैं, चाहे वो AK-47 हो, मशीन गने हो, मोलोतोव कॉकटेल्स हो, मतलब इस तरह का जो एक तरीके से माहौल बनाया है यूक्रेन ने रूस के साथ लड़ने के लिए। लेकिन जो रूस है वो ये कोशिश कर रहा है, जहाँ तक अभी तक तो मैं कहूँगा कि जिस प्रकार से रूस के पास हथियार हैं, जिस प्रकार से इक्विपमेंट है, जिस प्रकार से बिल्कुल ही मैं कहूँगा लेटेस्ट मॉडर्नाइज्ड वेपनरी है, उसके मद्देनज़र जो यूक्रेन का जो जमावड़ा है या मैं कहूँगा जो डैमेज है वो उतना नहीं हो पाया है, क्योंकि यकीन कर रहा है रूस की कम से कम रियासी इलाकों में बर्बादी ना हो और ये मिलिट्री इंस्टॉलेशन जो है वो बर्बाद हो रहे हैं और कोलैटरल डैमेज है जिसपे कुछ कुछ सिविलियन की।
आरती जी, मैं आपको लाना चाहूंगा इस डिस्कशन में। जिस तरह से यूक्रेन लड़ाई कर रहा है, वो अपने नागरिकों को कह रहा है कि आप हथियार उठा लो, चलो उनको हथियार भी दे दिए, लेकिन इससे पेट्रोल बम बनाने से, उनको टैंक्स पर फेंक देने से आप रशियन आर्मी को नहीं हरा सकते हैं। अगर आप कह रहे हैं कि हम लड़ रहे हैं, तो क्या आपको वो लड़ाई नजर भी आ रही है?
मैं इतने दिन से इनफैक्ट यही कह रही हूँ कि जो रेजिस्टेंस की ये बात कर रहे हैं और प्रोपागेंडा चला रहे हैं कि बहुत बड़े लेवल की रेजिस्टेंस है।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.